आफ्टरनून दोस्तों, आप सभी लोगों का अपने प्यारे से परिवार climaxacademy में स्वागत है। आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं advancemaths का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक combination. combination की क्लास यानी बात करें तो संचय, और संचय की आज आपकी क्लास होगी थर्ड। तो आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिएगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आज आपका संचय ख़त्म हो जाएगा। इसके पहले अगर आप लोगों ने हमारी क्लास नहीं देखी हुई है तो मैथ की प्लेलिस्ट में advancemaths combination की क्लास डली हुई है, जिसमें हमने आपको दो क्लासें पढ़ाई हुई थी। आज ये ती, तीसरी हमारी क्लास है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग मित्रों को जोड़ लीजिए। आज जो क्लास होने वाली है बहुत ही अच्छी होने वाली है। इसके पहले हमने आपको चयन पर आधारित प्रश्न पांच प्रकार के क्वेश्चन पढ़ा दिए थे। आज आपका उसी के आगे का पढ़ाने वाले हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को जोड़ लीजिए और चीज़ों को समझिएगा। देखिए, combination पढ़ाने से पहले आपको हम क्या बताए थे, इस चयन चयन का मतलब होता है, देखिए यहाँ से हम फार्मूला बताए थे, फार्मूला बताया था एन सी आर। क्या फार्मूला बताया था? एन सी आर का फार्मूला होता है factorial N upon factorial N minus R into factorial R into factorial R. तो ये देखो combination का चयन का आपको फार्मूला हमने पढ़ाया हुआ था। ये वाला आपका चयन का फार्मूला है। हमें उम्मीद है कि सबको बहुत अच्छे तरीके से याद होगा। इसमें छोटी-छोटी बातें भी बताई हुई थी। देखिए बातें क्या बताई हुई थी, देखिए समझिएगा। हमने कहा था कि N C N, N C N का मान कितना होता है, वन होता है। और फिर बताया था आपको N C one, N C one का मान कितना होता है, एन होता है। इस प्रकार से हमने आपको छोटी-छोटी बातें बताई हुई थी। ये बेसिक फार्मूला आपको बताया हुआ था और आपको बहुत सारी हमने क्वेश्चन पढ़ाए हुए थे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारी क्लास नहीं देखी है तो हम आपसे कहेंगे कि आप पहले जाइए और गेट बंद कर दो, पहले जाइए उन प्लेलिस्टों में आप लोग जो है जाइए और क्लासों को बहुत अच्छे तरीके से देखिए। चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं, इसमें नेक्स्ट टाइप पढ़ा देंगे तो आप लोगों को आज ये पूरा हो जाएगा, तो अच्छे से पढ़िएगा। एक एक टाइप के क्वेश्चन देखो बनाते हैं, बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं और काफ़ी अच्छे क्वेश्चन आपको हम पढ़ाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट में अगला टाइप बना लेंगे, जो क्वेश्चन आपके UPSI 2017 में आया हुआ है। क्या कहा है, आठ पुरुषों और सात महिलाओं के एक समूह में से कितने प्रकार से छह पुरुषों और चार महिलाओं का चयन किया जा सकता है। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आपको देखो क्वेश्चन में क्या कहा है, आपको पुरुषों की संख्या दी गई है, कितने पुरुष दिए गए हैं, कहा है कि आठ पुरुष हैं। ध्यान से देखिएगा क्या है, आठ पुरुष आपको दिए गए हैं और महिलाएं दी गई हैं, यानी कितनी महिलाएं दी गई हैं, सात आपको महिलाएं दी गई हैं। आठ पुरुष हैं और सात आपकी महिलाएं हैं। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन में क्या कहा है कि छह पुरुष और चार महिलाओं का छः पुरुष और चार महिलाओं का चयन किया जा सकता है। और का मतलब होता है गुणा और या का मतलब होता है जोड़। अब देखिए आठ पुरुष हैं, आठ पुरुषों में से हमको कितने पुरुषों का चयन करना है? छः पुरुषों का चयन करना है। और कितनी महिलाएं हैं? सात महिलाएं हैं और सात महिलाओं में से हमको चार महिलाओं का चयन करना है। ये क्वेश्चन UPSI 2017 के एग्जाम में आया हुआ है। तो देखिए अब आपको यहाँ से क्वेश्चन बना लेना है, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अब देखिए इसको बनाने का तरीका हम आपको बताए थे, फार्मूला वही लगाना है। तो ये हो जाएगा फैक्टोरियल आठ। अब देखिएगा आठ में से छः घटा देंगे तो ये हो जाएगा फैक्टोरियल दो और गुणा ये हो जाएगा फैक्टोरियल छः। यहाँ गुणा, यहाँ देखो कितना हो जाएगा फैक्टोरियल सात, ये हो जाएगा आपका सात में से चार घटाएंगे तो फैक्टोरियल तीन और गुणा फैक्टोरियल चार। अब चलिए बनाएंगे, ध्यान से देखिएगा। तो देखेंगे यहाँ से आठ को लिखा जा सकता है आठ गुणे सात और गुणा कितना फैक्टोरियल छः, ये हो जाएगा फैक्टोरियल छः और बटा आपका हो जाएगा फैक्टोरियल दो गुणा फैक्टोरियल दो का मान। चलिए बताइए कितना होता है, तो आप कहोगे फैक्टोरियल दो का मान होता है छः और लिख देंगे फैक्टोरियल छः गुणा। यहाँ देखेंगे तो फैक्टोरियल सात को लिख लेंगे सात गुणा छः गुणा पाँच, ऊपर लिखा फैक्टोरियल चार, नीचे लिखा फैक्टोरियल चार, तो लिख लेंगे फैक्टोरियल चार। अब देखो फैक्टोरियल तीन का मान होता है कितना, छः और फैक्टोरियल चार आपका लिखा हुआ है। तो यहाँ से ध्यान से देखिएगा, ये आपसे चीज़ें सॉल्व करते बहुत अच्छे तरीके से बनना चाहिए। तो ये देखो फैक्टोरियल छः से फैक्टोरियल छः काट देंगे, यहाँ देखो फैक्टोरियल चार से फैक्टोरियल चार काट देंगे, फैक्टोरियल तीन का मान छः होता है तो यहाँ से छः काट देंगे। अब चलिए यहाँ से देखो दो से काट देंगे तो ये आ जाएगा कितना, चार। अब देखो यहाँ से यहाँ से देखिएगा तो पाँचों को बीस और सात गुणा सात कितना होता है, उनचास। तो इस प्रकार से कह सकते हैं कि आपका जो आंसर आएगा उनचास गुणा बीस, तो गुणा करा देंगे सब लोग, तो जीरो नौ दूनी अठारह की आठ हासिल लगा एक, चार दूनी आठ और एक नौ, यानी कितना राइट आंसर आ जाएगा आपका, नौ सौ अस्सी आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से देखो आपका ये टाइप होता है, आपको समझना है। एक एक टाइप के छोटे छोटे क्वेश्चनों से हम स्टार्टिंग कर देंगे। हम उम्मीद करते हैं कि सबको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब चलिए ऐसे ही आपको क्वेश्चन बताते चलते हैं और आपको एक एक टाइप के क्वेश्चनों को नोट करते चलना है और चीज़ों को क्या करना है, समझते चलना है। आज आपको ये सारे टाइप हम पढ़ा देंगे, तो जब सारे पढ़ा देंगे तो आपसे बहुत बेहतरीन तरीके से बनने लगेगा। और आज आपको हम प्रैक्टिस सेट भी इसका दे देंगे। चलिए देखो क्या क्वेश्चन कहा है। क्वेश्चन कहा है सात पुरुषों और पांच औरतों में से तीन पुरुषों और दो औरतों को लेकर एक समिति कितने प्रकार से गठित की जा सकती है। अब देखिए यहाँ से क्या कहा है क्वेश्चन में, कितने पुरुष लेना है आपको, सात पुरुष चाहिए है। तो देखो सात पुरुष हम लेंगे पुरुषों की संख्या सात है और औरतें कितनी हैं, पांच औरतें हैं, यानी औरत या कहें या महिलाएं तो एक ही बात होती है। ये देखो पांच महिलाएं। अब क्या कहा है, तीन पुरुषों और दो औरतों को लेकर, यानी तीन पुरुषों को लेना है तो देखेंगे सात में से कितने पुरुषों को लेना है, तीन पुरुषों को लेना है और दो महिलाओं को लेना है, तो पांच महिलाएं हैं, तो पांच महिलाओं में से कितने महिलाओं का चयन करना है, दो महिलाओं का चयन करना है। तो यहाँ से ध्यान से देखेंगे ये हो जाएगा फैक्टोरियल सात। अब देखो फैक्टोरियल सात में से फैक्टोरियल सात में से तीन घट जाएगा तो यहाँ जाएगा फैक्टोरियल चार और गुणा कितना, फैक्टोरियल तीन। अब यहाँ से देखिएगा तो ये हो जाएगा आपका फैक्टोरियल पाँच और पाँच में से दो घटा देंगे तो फैक्टोरियल तीन और गुणा कितना, फैक्टोरियल दो। तो चलिए अब इसको सॉल्व कर लेंगे। अब देखो सात को तोड़ेंगे, चार कट जाए तो यहाँ से आ जाएगा सात गुणा छः गुणा पाँच और गुणा फैक्टोरियल चार, और नीचे देखो फैक्टोरियल चार लिखा हुआ है तो ये फैक्टोरियल चार लिख देंगे और गुणा फैक्टोरियल तीन का मान होता है छः तो छः लिख देंगे। अब देखो पाँच को कैसा तोड़ेंगे तो आ जाएगा पाँच गुणा चार, नीचे लिखा हुआ है तीन तो ये लिख देंगे फैक्टोरियल तीन। अब देखो यहाँ कितना लिखा हुआ है आपका फैक्टोरियल तीन और गुणा फैक्टोरियल दो का मान कितना होता है, दो होता है। तो अब ध्यान से देखेंगे फैक्टोरियल चार से फैक्टोरियल चार आपका कट जाएगा, फैक्टोरियल तीन से फैक्टोरियल तीन आपका कट जाएगा। अब देखो छः से आपका छः कट जाएगा। अब देखिए दो से काट दें तो दो से काटिए, दो दूनी चार, दो आ जाएगा। अब ध्यान से देखेंगे पाँच सता पैंतीस और पाँच दूनी दस, तो इसका मतलब हो जाएगा ये आपका सात गुणा पाँच यानी पैंतीस और पाँच दूनी दस यानी कितना, तीन सौ पचास। तो इस प्रकार आप बता सकते हो कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो कितना आ जाएगा, तीन सौ पचास आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो चलिए अच्छा क्वेश्चन था, उम्मीद करते हैं कि सबको समझ में आ गया होगा। रफ करते हैं और एक अगला क्वेश्चन आपको बताते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन समझिएगा कि पांच पुरुष और तीन महिलाओं में से एक तीन सदस्यों वाली समिति बनानी है ताकि उसमें एक महिला और दो पुरुष हों, अलग-अलग कितनी तरह से यह किया जा सकता है। अब ध्यान से देखिएगा, बहुत ही सिंपल तरीके से बना लेंगे। पुरुष कितने हैं आपके, पांच पुरुष हैं। देखेंगे पुरुष कितने हैं तो पुरुष हमारे पास पांच हैं और महिलाएं कितनी हैं, महिलाएं हैं तीन। देखो यहाँ से पांच पुरुष हैं और तीन आपके पास में महिलाएं हैं। ये देखिए अब क्या कहा है, तीन सदस्यों की टीम बनाना है जिसमें एक महिला हो और दो पुरुष हों। तो देखो महिला यानी आपको ये ध्यान देना है कि महिला में से ही महिला का चयन करेंगे और पुरुष में से ही पुरुष का चयन करेंगे। तो देखो एक महिला है तो देखो महिलाओं में से महिलाओं का चयन होगा, तो तीन महिलाओं में से एक महिलाओं का क्या करना है, चयन करना है। और पांच पुरुष हैं, दो पुरुषों का चयन करना है, तो पांच पुरुषों में से दो पुरुषों का आपको क्या करना है, चयन करना है। तो ये देखो हो जाएगा दो। अब देखो तीन में से एक का, इसका तो देखो सीधा सीधा कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। और चाहे तो देखो ऐसा नहीं है कि ये बनता नहीं, बन भी जाता है, बना भी लिया जाता है, मगर हमें पता है कि एन सी वन का मान होता है एन, तो इसका मतलब जो ऊपर वाला होता है वही आंसर होता है। अगर इसको तोड़ेंगे तो फैक्टोरियल तीन और तीन में से एक घट जाएगा फैक्टोरियल दो, फैक्टोरियल एक का मान एक होता है। तो देखो तीन का मान कितना होता है छः, और दो का मान दो और एक का मान एक, तो दो का भाग देंगे तो तीन आएगा। तो इसका मतलब जो ऊपर लिखा होता है वही क्या होता है आपका राइट आंसर होता है। तो इस क्वेश्चन को लगाना नहीं पड़ता है। अब चलिए यहाँ समझिएगा, अब सब लोग ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन को, यहाँ कैसे सॉल्व होगा। यहाँ लिख देंगे आप फैक्टोरियल पाँच। अब ध्यान से देखिएगा, पाँच में से दो घटाओगे तो कितना फैक्टोरियल तीन और गुणा फैक्टोरियल दो। चलिए बना लेंगे, तो यहाँ से देखो ये हो जाएगा तीन, पाँच को जोड़ लेंगे पाँच गुणा चार, नीचे लिखा फैक्टोरियल तीन तो लिख लेंगे फैक्टोरियल तीन। अब ध्यान से देखेंगे फैक्टोरियल तीन और फैक्टोरियल दो का मान कितना होता है, दो होता है, तो फैक्टोरियल तीन से फैक्टोरियल तीन कट जाएगा और दो का भाग देंगे तो दो दूनी चार आ जाएगा, तो पाँच तीन पंद्रह दूनी तीस, यानी आपका राइट आंसर आ जाएगा तीस। कितना राइट आंसर आ जाएगा, तीस आपका राइट आंसर आ जाएगा। उम्मीद करते हैं कि ये वाला टाइप आपको बहुत बेहतरीन तरीके से और बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब चलिए, अगर ये समझ में आ गया है तो आपको क्या करना है, ये आपका टाइप क्या होता है, ख़त्म होता है। अब सबको अगला टाइप बना लेना है। चलिए वीडियो को एक बार क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर कर दीजिए। सब लोग देख रहे हैं, हम एक मिनट का समय लिए हैं, तो आप लोग वीडियो को क्या करें, अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए। जब शेयर कर देंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मित्र आपके जुड़ जाएंगे। चलिए जल्दी जल्दी शेयर कर दीजिए सब लोग, और हम आते हैं अपने जो है क्वेश्चनों पे। तो चलिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया ना। अब चलिए अगला टाइप जो बताने वाले हैं वो बहुत ही अच्छा है। इस टाइप के हम काफ़ी सारे क्वेश्चन बताएंगे। देखिए आप चयन पर आधारित अगर प्रश्न पढ़ लोगे तो आपको जो प्रायिकता पढ़ना है बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि प्रायिकता में ऐसे क्वेश्चन आपके बनेंगे। तो चलिए हम आपका साथ देंगे, आप लोग हमारे साथ क्वेश्चनों को करिएगा और क्लास को एंड तक देखिए। ऐसा नहीं कि आप लोग जैसे जैसे आप अभी देख रहे हो नोट नहीं कर पा रहे, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में नोट कर लीजिएगा। अभी सब चीज़ों को क्या करिए, समझिए। हम आपको वैसा पढ़ाएंगे जैसा ऑफलाइन में पढ़ा जाता है, ठीक है। तो चलिए आप देखेंगे यहाँ से क्वेश्चन को समझते हैं। देखिए छः प्रोग्रामर और चार टाइपिस्टों में से एक कार्यालय पांच व्यक्तियों की भर्ती, पांच व्यक्तियों को भर्ती करना चाहता है। यह कितने प्रकार से किया जा सकता है ताकि कम से कम एक टाइपिस्ट की भर्ती अवश्य हो। अब देखो कैसा क्वेश्चन है। छः प्रोग्रामर हैं आपके, कितने प्रोग्रामर हैं, छः, यानी आपको छः प्रोग्रामर आपके भर्ती करना है, छः प्रोग्रामर आपको भर्ती करना है। और देखेंगे चार टाइपिस्ट आपको भर्ती करना है। टाइपिस्ट कहलाते हैं जो टाइपिंग करते हैं।
चार क्या करना है आपको, टाइपिस्ट भर्ती करना है। ये देखिए, यानी छह प्रोग्रामर है और चार टाइपिस्ट है। इतने लोगों में से आपको पांच व्यक्ति भर्ती करना है, यानी दस व्यक्ति हैं, पांच व्यक्ति भर्ती करना है। तो क्या क्वेश्चन में कहा है, कम से कम एक टाइपिस्ट की भर्ती अवश्य हो, यानी कम से कम एक पांच लोगों की भर्ती करना है, कम से कम एक टाइपिस्ट आपका होना चाहिए। देखो कम से कम एक टाइपिस्ट, अधिकतम कितने हो सकते हैं, मतलब एक तो टाइपिस्ट होना चाहिए, अधिकतम पांच के पांचों हो सकते हैं। पांच लोगों की भर्ती करना है, कम से कम एक टाइपिस्ट। देखो कम से कम का मतलब क्या होता है, कम से कम एक, अधिकतम पांच के पांच, सॉरी कितने लोग अधिकतम, देखो कितने टाइपिस्ट भर्ती कर सकता है, पांच लोगों को चयन करना है, मगर अधिकतम टाइपिस्ट चार हैं तो चार का ही चयन कर सकता है। तो क्योंकि देखो पांच पांच लोगों की भर्ती करना है तो देखेंगे क्या कहा है, कम से कम एक टाइपिस्ट है। तो देखिए हमने चार टाइपिस्ट है हमारे पास, हमने एक टाइपिस्ट की भर्ती कर ली, कम से कम एक टाइपिस्ट की। तो अब बताओ टोटल पांच लोगों का चयन करना है तो कितने लोग बचे, कितने लोग हैं। अब भर्ती किस में से करोगे, प्रोग्रामर में से, और छह प्रोग्रामर हैं और टोटल पांच लोगों का चयन करना था, एक का यहाँ कर लिया तो यहाँ कितने बचेंगे, चार बचेंगे। तो ये देखो एक तरीका ये है कि आप ये ऐसे बना सकते हो कि चार टाइपिस्ट में से एक टाइपिस्ट की भर्ती कर लिया, अब टोटल पांच भर्ती करना था तो छह प्रोग्रामर में से चार प्रोग्रामर कर लिए। अब या, या आप ऐसा भी कर सकते हो, या का मतलब क्या होता है, जोड़। अब देखेंगे कि चार टाइपिस्ट में से हम दो टाइपिस्टों के भी भर्ती कर सकते हैं, क्योंकि कम से कम एक टाइपिस्ट की भर्ती करना, अधिकतम कितने कर रहा है, अधिकतम चार की भर्ती कर सकते हैं। तो यहाँ से देखो अब चार में से दो का चयन कर लिया, अब टोटल पाँच का चयन करना है तो छः में से कितने का चयन करेंगे, छः में से हम तीन का चयन करेंगे, क्योंकि टोटल चयन हमको कितने का करना है, टोटल चयन हमको पाँच का करना है। अब देखो यहाँ से अब टाइपिस्ट कितने हैं, चार, तो हम अधिकतम कितने का चयन कर लें, तीन का। अब देखो जो बचे टाइपिस्ट तो कितने टाइपिस्ट हैं, छः, और छः टाइपिस्ट में से कितने करेंगे, दो का, क्योंकि टोटल कितने करना है, पाँच का करना है, प्लस और देखेंगे अब आपके पास टाइपिस्ट कितने हैं, चार, अब चार के चारों टाइपिस्ट आपने भर्ती कर लिए, अब आप टाइपिस्ट नहीं भर्ती कर सकते। अब देखो चार भर्ती हो गए, टोटल पाँच चयन करना था, तो अब छह प्रोग्रामर में से एक प्रोग्रामर का चयन करेंगे। इस प्रकार से आपको क्वेश्चन समझना है, ध्यान दीजिएगा, कम से कम एक टाइपिस्ट होना चाहिए। तो देखो कम से कम एक है, अधिकतम कितने हो सकते हैं, चार टाइपिस्ट आपके हो सकते हैं। अब क्या करना है, आपको इसको सॉल्व कर लेना है और आपका आंसर आ जाएगा। तो देखो इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होगा, फैक्टोरियल इसको मतलब होगा चार, और यहाँ देखेंगे फैक्टोरियल छः। अब देखिएगा फैक्टोरियल कितना आएगा, दो, और यहाँ आ जाएगा फैक्टोरियल चार। समझेंगे चीज़ों को, देखिए यहाँ देखिएगा तो ये हो जाएगा फैक्टोरियल चार, यहाँ हो जाएगा फैक्टोरियल दो और गुणा फैक्टोरियल दो। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा होगा तो ध्यान से देखिएगा, ऊपर भी बड़ा जाएगा नीचे भी बड़ा जाएगा। फैक्टोरियल छः, यहाँ आएगा फैक्टोरियल तीन गुणा फैक्टोरियल तीन, यहाँ देखेंगे यहाँ जाएगा फैक्टोरियल चार, यहाँ हो जाएगा फैक्टोरियल तीन गुणा फैक्टोरियल एक, प्लस यहाँ हो जाएगा फैक्टोरियल छः, यहाँ हो जाएगा फैक्टोरियल चार, यहाँ हो जाएगा फैक्टोरियल दो। चलिए अब देखो यहाँ कितना हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा एक गुणा इसका मान कितना हो जाएगा छः, तो ये हो जाएगा। पता है ना आपको कि एन सी एन का मान कितना होता है, एक होता है। तो यहाँ से देखेंगे तो ये हो जाएगा चार गुणा, अब देखो इसको बना लेंगे छः गुणा पाँच और गुणा कितना फैक्टोरियल चार, नीचे कितना है फैक्टोरियल दो का मान दो और फैक्टोरियल चार लिख लेंगे। ये देखो फैक्टोरियल चार लिख लेंगे, थोड़ा सा कैलकुलेशन समझिएगा। यहाँ देखो फैक्टोरियल चार का मान होता है चौबीस, चौबीस लिख लिया और दो गुणा दो कितना होता है चार। अब देखेंगे यहाँ लिख लेंगे फैक्टोरियल छः को लिख सकते हैं। चलिए फैक्टोरियल छः को देखेंगे कितना आ जाएगा, फैक्टोरियल छः का मतलब होगा छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा फैक्टोरियल तीन। अब देखो यहाँ से फैक्टोरियल एक फैक्टोरियल का मान रख लेंगे कितना छः और एक रख लेंगे फैक्टोरियल तीन। अब ध्यान से देखिएगा, चलिए यहाँ देखेंगे फैक्टोरियल चार को लिखा सकते हैं चार गुणा कितना फैक्टोरियल तीन और यहाँ आ जाएगा फैक्टोरियल तीन और फैक्टोरियल एक का मान तो एक होता है, कोई मतलब नहीं। प्लस यहाँ कितना आ जाएगा, यहाँ देखिए यहाँ थोड़ा सा प्लस नहीं लिखना था, यहाँ क्या लिखना था गुणा। अब देखो समझेंगे यहाँ फैक्टोरियल छः और ये हो जाएगा फैक्टोरियल पाँच, यहाँ कितना फैक्टोरियल चार और नीचे आ जाएगा फैक्टोरियल चार और फैक्टोरियल दो का मान कितना होता है दो और प्लस एक गुणा छः कितना हो जाएगा छः। अब चलिए यहाँ हम बना लेते हैं। तो अब देखो यहाँ से फैक्टोरियल चार से फैक्टोरियल चार आपने काट दिया। अब देखो दो से काट देंगे तो ये दो बार तीन बार में कट जाएगा और पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह चौक कितना हो जाएगा साठ, तो ये हो जाएगा आपका साठ। अब देखो यहाँ से क्या करेंगे, ये फैक्टोरियल तीन से फैक्टोरियल तीन काट देंगे, ये आपका छः से छः कट जाएगा और ये चार से चार कट जाएगा। अब देखो चौबीस पंचे कितना हो जाएगा आपका एक सौ बीस हो जाएगा। प्लस यहाँ देखेंगे फैक्टोरियल तीन से फैक्टोरियल तीन कट जाएगा। अब यहाँ देखो फैक्टोरियल चार से फैक्टोरियल चार कट जाएगा। अब देखिएगा कि दो से काट देंगे तो ये तीन बार में कट जाएगा और पाँच तीन पंद्रह और पंद्रह चौको साठ हो जाएगा। प्लस यहाँ देखो कितना हो जाएगा तो ये हो जाएगा आपका छः। अब देखो छः दूनी बारह तो दो सौ चालीस और चार कितना हो जाएगा दो सौ छियालीस। तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा और ये थोड़ा टाइम लगेगा, तो आप लोग कैलकुलेट कर लीजिएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। अगर कैलकुलेशन समझ में नहीं आ रही है तो आपको क्या करना है, चीज़ों को फिर से लिख लेना है और वीडियो को क्ला-, जब क्लास ख़त्म हो जाए तो बार-बार देखना है, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। हम इसको रफ करते हैं।
चलिए इस बार से क्या है, थोड़ा सा ऊपर जूम ज़्यादा कर देंगे तो हम ऊपर से क्वेश्चन को लिखेंगे। आप लोगों को ऊपर से लिखेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके होने वाले हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि आठ पुरुष और आठ महिलाओं में से चार व्यक्तियों के एक दल का चयन करना है तो कितने तरीके से दल का चयन किया जा सकता है जिसमें से कम से कम एक पुरुष हो। अब देखिएगा क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, आपको क्या करना है, आठ पुरुष हैं। चलिए ध्यान से देखेंगे, अब हम बनाते हैं क्वेश्चन, यहाँ पे अच्छे तरीके से बन जाएगा। आठ पुरुष हैं और आठ क्या हैं, महिलाएं हैं। देखिए आठ पुरुष हैं और आठ क्या हैं आपकी महिलाएं हैं। आठ पुरुष आठ महिलाएं हैं, चार व्यक्तियों के एक दल का चयन करना है तो कम से कम एक पुरुष आपका होना चाहिए। अब देखिए तो चार व्यक्तियों के दल का चयन करना, कम से कम एक पुरुष होना चाहिए। अधिकतम कितने पुरुष हो सकते हैं, चार के चारों पुरुष हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ से आठ पुरुषों में से, चलिए ध्यान समझिएगा, आठ पुरुषों में से एक पुरुष का हमने चयन कर लिया। अब देखो कितने बचेंगे, अब आठ महिलाएं से कितनी महिलाओं का चयन करेंगे, तीन का, क्योंकि टोटल कितने लोगों का चयन करना है, चार लोगों का चयन करना है। तो देखो कम से कम एक पुरुष होना चाहिए, अधिकतम कितने हो सकते हैं, चार के चारों। तो अब देखो आठ पुरुषों में से हम दो पुरुषों का चयन करेंगे, तो अब आठ में से दो महिलाओं का भी चयन करना पड़ेगा, क्योंकि टोटल कितना है आपका, टोटल है आपका चार का चयन करना है। आप ध्यान से देखिए आठ पुरुष हैं तो तीन पुरुषों का चयन कर लेंगे, तो आठ महिलाओं में से एक महिलाओं का चयन करना पड़ेगा। तो एक तरीका तो ये हो सकता है, और या, या एक तरीका और हो सकता है कि आठ पुरुष हैं, हम आठ पुरुषों में से चार पुरुषों का ही चयन कर लें। अब चार पुरुषों का चयन कर लेंगे तो महिलाओं का चयन करना पड़ेगा क्या, नहीं। तो इस प्रकार से आपको समझना है, कम से कम एक पुरुष का चयन आपको करना है। अधिकतम कितने पुरुषों का चयन कर सकते हैं, अधिकतम आप चार से चारों पुरुषों का चयन कर सकते हैं। तो अब आपको एक क्वेश्चन क्या कर लेना है, सॉल्व कर लेना है। इसकी कैलकुलेशन थोड़ा सा क्या होती है, टफ होती है, तो हम आपको समझाते हैं, आपको समझने की कोशिश करना है, थोड़ा टाइम जरूर लगेगा, मगर चीज़ें आपकी हो जाएंगी। तो यहाँ से देखो फैक्टोरियल इसका मतलब वो आठ होगा, यहाँ देखो क्या होगा फैक्टोरियल आठ, पा-, आठ में से तीन घटाएंगे तो फैक्टोरियल पाँच गुणा कितना फैक्टोरियल तीन। अब देखेंगे यहाँ से प्लस ये हो जाएगा फैक्टोरियल आठ और दो घटा देंगे तो कितना हो जाएगा फैक्टोरियल छः गुणा फैक्टोरियल दो। अब देखेंगे गुणा यहाँ से कितना फैक्टोरियल आठ, आठ में से दो घटा देंगे फैक्टोरियल छः गुणा फैक्टोरियल दो।
अब देखो यहाँ से क्या होगा, फैक्टोरियल आठ, आठ में से तीन घटा देंगे तो फैक्टोरियल पाँच और गुणा फैक्टोरियल तीन। अब देखो यहाँ कितना हो जाएगा आठ और यहाँ हो जाएगा आपका फैक्टोरियल आठ बटा फैक्टोरियल चार गुणा फैक्टोरियल चार। चलिए ध्यान से देखिएगा, तो अब कैसे बनाएंगे, यहाँ से इसको लिखेंगे आठ, आठ को लिखा जा सकता है आठ गुणा सात गुणा छः और गुणा फैक्टोरियल पाँच। अब ध्यान से देखेंगे यहाँ क्या हो जाएगा, फैक्टोरियल पाँच गुणा फैक्टोरियल तीन का मान कितना होता है छः। चलिए यहाँ देखिएगा तो ये हो जाएगा आठ गुणा सात गुणा फैक्टोरियल छः और नीचे देखेंगे कितना हो जाएगा, फैक्टोरियल छः गुणा फैक्टोरियल दो का मान कितना होता है दो। यहाँ से देखेंगे फैक्टोरियल आठ, फैक्टोरियल आठ को लिख सकते हैं आठ गुणा सात गुणा फैक्टोरियल छः और यहाँ से हो जाएगा फैक्टोरियल छः, फैक्टोरियल दो का मान कितना होता है दो होता है। प्लस यहाँ देखेंगे तो ये हो जाएगा फैक्टोरियल आठ को लिखेंगे आठ गुणा सात गुणा छः गुणा फैक्टोरियल पाँच और यहाँ देखेंगे कितना फैक्टोरियल पाँच और गुणा हो जाएगा फैक्टोरियल तीन का मान कितना होता है छः। प्लस यहाँ देखेंगे तो अब क्या हो जाएगा, फैक्टोरियल आठ को लिखेंगे आठ गुणा सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा फैक्टोरियल चार और नीचे देखेंगे तो क्या हो जाएगा आपका फैक्टोरियल चार और एक फैक्टोरियल चार का मान लिख देंगे चौबीस। अगर आपको क्वालिटी इसमें अच्छी ना दिख रही हो तो आप यहाँ पे तीन बटन दिए गए, थोड़ा सा क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा। क्वेश्चन क्या होने वाला है, बड़ा हो गया है तो थोड़ा सा क्वालिटी कम हो चुकी होगी। तो यहाँ से देखो फैक्टोरियल पाँच से फैक्टोरियल पाँच कट जाएगा, फैक्टोरियल छः से फैक्टोरियल छः कट जाएगा। अब देखो कितना हो जाएगा, अठी अठी चौंसठ और चौंसठ में आप क्या करोगे, सात का गुणा करा दोगे तो सात चौको कितना हो जाएगा अट्ठाईस, हासिल आएगा दो, तो सात छंग बयालीस और बयालीस दो कितना हो जाएगा चवालीस, तो ये हो जाएगा चार सौ अड़तालीस। अब चलिए यहाँ ध्यान से देखेंगे तो फैक्टोरियल छः से फैक्टोरियल छः कट जाएगा। अब देखो यहाँ से दो से काट देंगे कितना आ जाएगा, ये चार आ जाएगा, आ जाएगा ना। अब देखो चार आ गया। अब देखो इसी प्रकार से यहाँ भी काट देंगे तो चार आ जाएगा, यहाँ से काट देंगे तो कितना आ जाएगा चार। अब देखो इतना हो जाएगा सात चौको अट्ठाईस और सात चौको अट्ठाईस, तो अट्ठाईस का वर्ग कितना होता है, कितना, चलिए देखेंगे तो ये होता है सात सौ चौरासी। और प्लस यहाँ देखेंगे तो क्या हो जाएगा, फैक्टोरियल पाँच से फैक्टोरियल पाँच आपका कट जाएगा और छः से छः कट जाएगा और आठ सते कितना हो जाएगा छप्पन हो जाएगा। प्लस यहाँ देखेंगे तो फैक्टोरियल चार से फैक्टोरियल चार आपका कट जाएगा और देखो यहाँ से आ जाएगा कितना, छः चौको चौबीस, चार बार में कट जाएगा और चार से काटेंगे दो बार में कट जाएगा और पाँच दूनी दस और सात कितना सत्तर, तो ये हो जाएगा सत्तर। अब देखेंगे यहाँ से इसको हम जोड़ देंगे तो वही आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अब जोड़िए तो जीरो छः, चलिए ध्यान से देखेंगे, तो यहाँ से देखेंगे ये हो जाएगा छः से फैक्टोरियल पाँच से फैक्टोरियल पाँच कट जाएगा, छः से सतवटी छप्पन होता है, तो ये हो जाएगा छप्पन। और हाँ यहाँ चूंकि ये देखिए ये वाला सॉल्व है ना, आठ गुणा सात, आठ और लिखना था, ये आठ है ना, ये वाला आठ, तो ये आठ रह गया यहाँ पे, बड़ा बड़ा गुणा है तो आठ रह गया, तो क्या होगा छप्पन गुणा आठ होगा। तो देख लेंगे छप्पन गुणा आठ कितना होता है, तो आठ छंग अड़तालीस की आठ हासिल लगा कितना चार, आठ पंचालीस और चार कितना चवालीस, तो चार सौ अड़तालीस, सॉरी कितना आएगा यहाँ पे चार सौ अड़तालीस आ जाएगा। थोड़ा सा कैलकुलेशन आप लोग कर लीजिएगा, इसकी कैलकुलेशन काफ़ी बड़ी हो जाती है, ठीक है। अब इसको क्या करना है, आपको जोड़ लेना है। तो देखेंगे यहाँ से आएगा आठ चार बारह और बारह और आठ कितना है बीस, बीस का जीरो हासिल कितना आ जाएगा दो, सात और दो नौ, नौ चार तेरह और तेरह और आठ हो जाएगा इक्कीस, इक्कीस और चार पच्चीस, तो ये हो जाएगा पाँच, हासिल आ जाएगा दो। अब देखेंगे दो छः, छः दूनी बारह, एक तेरह और तेरह और चार सत्रह, यानी आपका आंसर आ जाएगा सत्रह सौ पचास। सत्रह सौ पचास क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। तो ये देखिए इसकी कैलकुलेशन थोड़ा सा क्या होती है, अच्छी होती है, तो आप लोगों को समझने की कोशिश करना है। अगर आपको अच्छे तरीके से नहीं दिख रहा है तो थोड़ा सा क्वालिटी क्या कर लेंगे, बढ़ा लेंगे, तो आपको अच्छा दिखने लगेगा। उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब ये क्वेश्चन देखिए, कहने को तो छोटा क्वेश्चन है, मगर ये क्वेश्चन mppolice कांस्टेबल 2017 के एग्जाम में आया हुआ है, तो इसीलिए आपको हर प्रकार के क्वेश्चन हम समझाते हैं, सब लोग नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपको बताते हैं, हम आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन बता देंगे तो आपसे बहुत अच्छे तरीके से बनने लगेगा, आप बिल्कुल टेंशन नहीं लीजिएगा, हम आपके साथ हैं। देखिए हमने आपको permutation सिखा दिया, हम आपको combination सिखा देंगे और हम आपको प्यार ही प्यार से पूरी गणित सिखा देंगे। बस आप लोग हमारा सपोर्ट करिए, हमारे साथ पढ़िए, ठीक है। हम आपसे किसी प्रकार का कोई पैसा नहीं लेंगे, किसी प्रकार से आपको कुछ परेशान नहीं करेंगे। बस आपको क्या करना है, कुछ लोग कहते हैं सर बार बार मैसेज करते हैं, कहते हैं पढ़िए पढ़िए, तो आप हमारी बात मानिए। देखिए नहीं पढ़ रहे हो तो गलत कर रहे हो, आप लोग घर में क्या करिएगा, पढ़िएगा। अब देखो यहाँ से अगला क्वेश्चन आपका है जो S B I P O में आया हुआ है। तीन पुरुषों और चार महिलाओं में से तीन सदस्यों वाली एक समिति बनाई जानी है। ऐसा कितने तरीकों से किया जा सकता है जिनमें से कम से कम एक सदस्य क्या हो, महिला हो। तो अब देखेंगे यहाँ से क्या है आपका, तीन पुरुष हैं, समझिएगा। अब देखो छोटा क्वेश्चन है, छोटी कैलकुलेशन होगी तो आपको समझ में आ जाएगा। तीन पुरुष है और चार महिलाएं हैं। देखो ये पीओ में आया हुआ क्वेश्चन है तो छोटा है, वो कांस्टेबल में आया हुआ क्वेश्चन था तो क्या था, बड़ा था। तो बस यही तो आपको क्या करना है, समझ लेना है। अब देखिए आपको इनमें से तीन सदस्यों की एक टीम बनाना है, कम से कम एक महिला होनी चाहिए, तो कम से कम एक महिला होनी चाहिए, तो चार महिलाएं हैं तो कम से कम एक महिला आपने ले ली। अब टोटल तीन सदस्यों का चुनाव करना था ना, तो एक यहाँ हो गया, तो अब किससे चयन करोगे, पुरुषों से, तो तीन पुरुष हैं तो कितने पुरुषों का चयन करोगे, दो का। तो एक कंडीशन या बन जाएगी ये वाली, या एक कंडीशन और बन सकती है। क्यों हम एक महिला की कम से कम एक महिला ले सकते हैं, अधिकतम कितनी महिला सकते हैं, तीन, तीन ले सकते हैं। तो यहाँ से देखो चार में से अब कितना लिया हमने, दो, एक कंडीशन ये बन जाएगी। फिर और क्या लेना पड़ेगा हमको, तीन पुरुष हैं, दो पुरुषों का चुनाव करना पड़ेगा। या देखो हम चार महिलाएं हैं और तीन महिलाओं का चयन कर सकते हैं, तो बस अब पुरुषों की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जो है हमको कितने अधिकतम कितनी कितने लोगों की टीम बनानी है, तीन लोगों की टीम बनानी। या तो ये एक तो कंडीशन ये बन सकती है कि इनको मिला के तीन लोगों की टीम बन जाएगी, या एक बन सकती है, या एक ये बन सकती है। तो इसमें तीन संभावनाएं आपकी बन सकती हैं। तो चलिए क्वेश्चन यहाँ से देखो सॉल्व कर देंगे, तो इसका मान हो जाएगा चार। देखो इसको सॉल्व करेंगे तो फैक्टोरियल तीन, तीन में से दो घटा देंगे तो फैक्टोरियल एक और फैक्टोरियल दो का मान दो हो जाएगा। चलिए यहाँ से देखेंगे, अब देखो यहाँ से फैक्टोरियल चार, फैक्टोरियल चार में से दो घटा देंगे तो फैक्टोरियल दो गुणा फैक्टोरियल दो। यहाँ से देखो हो जाएगा फैक्टोरियल तीन और तीन में से दो घटा देंगे तो फैक्टोरियल एक और गुणा फैक्टोरियल दो। यहाँ देखेंगे फैक्टोरियल चार और चार में से एक घटा देंगे, तीन घटा देंगे तो फैक्टोरियल एक और गुणा फैक्टोरियल तीन। चलिए अब देखो आपको बताते हैं, यहाँ से देखिएगा तो आपको पता है कि तीन गुणा दो फैक्टोरियल कट जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, चार तिया बारह। ये देखो यहाँ बारह आ गया। अब देखो फैक्टोरियल चार का मान चौबीस, दो दूनी चार, चार का भाग देंगे कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा गुणा। यहाँ देखो कितना, तीन गुणा दो लिखा हुआ तो तीन गुणा दो कट जाएगा, कितना आएगा, तीन आएगा, प्लस यहाँ चार गुणा तीन तो तीन कट जाएगा तो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो यहाँ से देखेंगे छः तिया अठारह और दो बीस, तीस, चार चौंतीस। तो ये देखो छोटा क्वेश्चन है और छोटा क्वेश्चन है तो छोटा आंसर आया है कितना, चौंतीस। तो इस प्रकार आपका आंसर कितना आ गया, चौंतीस आ गया। तो देखिए अच्छा क्वेश्चन था ना, आज आपको बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम बताने वाले हैं, तो सब लोग हमारे साथ जुड़े रहें और लास्ट तक देखिए और इन क्वेश्चनों का नोट्स बना लीजिए। आज हम आपको पीडीएफ दे देंगे तो सब लोग बढ़िया से लगा लेंगे, ठीक है। चलिए ध्यान से समझाते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखो समझना है आपको, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। सात पुरुषों एवं छह महिलाओं के एक समूह में से पांच व्यक्तियों की एक समिति इस प्रकार बनानी है कि उसमें से कम से कम तीन पुरुष हों। इस प्रकार की समिति कुल कितने प्रकार से बनाई जा सकती है। तो यहाँ से देखेंगे सात पुरुष और छह महिलाएं हैं। क्वेश्चनों को समझना है। देखो सात पुरुष हैं तो पुरुष कितने हैं आपके, सात, तो यहाँ से देखेंगे पुरुषों की संख्या है सात और छः महिलाएं हैं। तो यहाँ से देखेंगे महिलाएं कितनी हैं, तो महिलाएं हैं आपकी छः। तो यहाँ से देखो महिलाएं कितनी हैं, छः महिलाएं हैं। अब देखो पांच व्यक्तियों का चयन करना है, तो कहा है कम से कम तीन पुरुष होना चाहिए। तो देखो यहाँ से पुरुष सात हैं, कम से कम तीन पुरुष होना चाहिए, तीन से कम नहीं होना चाहिए। तो देखो तीन पुरुष ये हो गए, टोटल पाँच का चयन करना है। तो अब जो बची वो महिलाएं, तो महिलाओं में से चयन करेंगे, तो छः महिलाएं हैं, टोटल पाँच चयन करना है, तीन पुरुष कर लिया तो दो महिलाएं करना पड़ेगा। अब देखो कम से कम तीन पुरुष कहा है, अधिकतम कितने पुरुषों का चयन कर सकते हैं, पांच पुरुषों का। तो अब देखो यहाँ तीन हो गया, अब चार पुरुषों का चयन कर लेंगे। एक तो कंडीशन ये बन सकती है, और जब चार पुरुष यहाँ लेंगे तो यहाँ छः महिलाएं हैं, तो एक महिला को भी क्या करना पड़ेगा, लेना पड़ेगा। चलिए अब देखो चार चयन कर लिया, अब अब क्या कर सकते हैं, सात पुरुषों में से हम पांच पुरुषों का चयन कर सकते हैं, तो एक ये बन सकता है। अब पांच का चयन कर लिया तो महिलाओं की ज़रूरत ही खत्म हो गई। अब ध्यान से देखेंगे, यहाँ से बना लेंगे, देखिएगा तो इसको लिखेंगे फैक्टोरियल सात, फैक्टोरियल तीन, इनमें से सात में से तीन घटा दो फैक्टोरियल चार और गुणा फैक्टोरियल तीन। अब देखेंगे गुणा यहाँ से आ जाएगा फैक्टोरियल छः, दो घटा दोगे तो कितना आएगा फैक्टोरियल चार गुणा कितना फैक्टोरियल दो। यहाँ ध्यान से देखेंगे फैक्टोरियल सात, ये आ जाएगा फैक्टोरियल चार में से सात में चार घटाओ कितना तीन गुणा फैक्टोरियल चार, और यहाँ से इसका मान कितना आ जाएगा छः, और प्लस यहाँ आ जाएगा फैक्टोरियल सात, और सात में से पाँच घटा दोगे तो फैक्टोरियल दो गुणा फैक्टोरियल पाँच। अब चलिए यहाँ से देखोगे सॉल्व कर लेंगे क्वेश्चन को, तो क्वेश्चन बन जाएगा आपका, देखिएगा सात को लिखा जा सकता है सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा फैक्टोरियल चार। अब देखो नीचे लिखा हुआ है फैक्टोरियल आपका चार और फैक्टोरियल तीन का मान कितना होता है छः, तो इसको लिख लेंगे छः गुणा, यहाँ देखेंगे फैक्टोरियल छः को लिखा जा सकता है छः गुणा पाँच गुणा फैक्टोरियल चार, और नीचे लिखा हुआ है फैक्टोरियल चार, तो फैक्टोरियल चार लिख दिया। फैक्टोरियल दो का मान दो होता है तो दो लिख दिया, प्लस यहाँ देखेंगे बना लेंगे फैक्टोरियल सात, फैक्टोरियल सात को लिख लेंगे सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा चार, और नीचे लिखा हुआ है आपका फैक्टोरियल तीन का मान छः होता है और फैक्टोरियल चार तो फैक्टोरियल चार लिख लेंगे। और आपका वहाँ पे देखो ये छः पिछली बार रह गया था। अब देखो यहाँ से कितना आ जाएगा फैक्टोरियल सात को लिखेंगे सात गुणा छः गुणा फैक्टोरियल पाँच, और देखो फैक्टोरियल दो का मान दो होता है और गुणा फैक्टोरियल पाँच, तो ये देखो ऐसे बना लेंगे। अब इस प्रकार देखेंगे यहाँ से तो फैक्टोरियल चार से फैक्टोरियल चार आपका कट जाएगा, फिर छः से छः आपका कट जाएगा, कट जाएगा ना। अब यहाँ भी देखो फैक्टोरियल चार छः चार से फैक्टोरियल चार कट जाएगा। यहाँ से देखो दो से काट दो कितना आ जाएगा, ये तीन आ जाएगा, तीन आ जाएगा ना। अब देखो यहाँ से अब बना लेंगे क्वेश्चन को, तो यहाँ से देखेंगे तो ये गुणा करा दीजिए, तो गुणा कराएंगे तो प-, प-, पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह पना पचहत्तर और पचहत्तर गुणे आ जाएगा सात, तो ये आ जाएगा सात पना पैंतीस की पाँच, हासिल लगा तीन, उनचास और तीन कितना बावन, तो ये यहाँ पे इस क्वेश्चन का आ जाएगा पाँच सौ बावन प्लस, यहाँ ध्यान से देखेंगे, अब देखो फैक्टोरियल चार से फैक्टोरियल चार आपका कट जाएगा, ये छः से आपका छः कट जाएगा, छः पंच तीस, सात तीन इक्कीस, तो कितना हो जाएगा दो सौ दस हो जाएगा, हो जाएगा। अब चलिए यहाँ देखेंगे फैक्टोरियल पाँच से फैक्टोरियल पाँच काट देंगे, देखो यहाँ से दो से काट दो तो कितना आ जाएगा तीन और सात तिया कितना हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा ना। अब चलिए यहाँ से जोड़ देंगे तो यहाँ से देखो एक और पाँच कितना आ जाएगा छः, कोई हासिल नहीं आएगा। अब देखो दो और एक कितना तीन, और तीन और दो कितना पाँच, तो ये पाँच आ गया। अब देखेंगे यहाँ से पाँच और दो कितना सात, यानी कितना आंसर आ जाएगा पाँच सौ, सात सौ छप्पन आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपका ये क्वेश्चन सॉल्व होता है। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब समझ में आ गया है तो चलिए और क्वेश्चन बनाते हैं। एक एक टाइप के हम काफ़ी सारे क्वेश्चन आपको बता देंगे, तो आप लोग अच्छे से समझिएगा और चीज़ों को बहुत बेहतरीन आपको कर लेना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके MPSI और UPSI में इस टाइप के क्वेश्चन आपके बनते हैं। चलिए एक UPSI का क्वेश्चन आपका हम बना देते हैं। UPSI का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखो क्या कहा है, सात पुरुषों और पांच महिलाओं के एक समूह में से तीन लोगों की टीम का गठन किया जाना है कि कितने अलग-अलग तरीकों से टीम बन सकती है। इस तरह के कम से कम एक पुरुष हमेशा टीम में रहे। अब देखिएगा क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है और बहुत ही अच्छा है। कितने पुरुष हैं आपके, देखिएगा सात पुरुष हैं, तो यहाँ से देखेंगे पुरुष कितने हैं आपके, सात पुरुष हैं। अब देखो महिलाएं कितनी हैं, तो देखेंगे महिलाएं कितनी हैं, तो पांच महिलाएं हैं। समझिएगा UPSI में आया क्वेश्चन है, ये देखिए पांच महिलाएं हैं। अब क्वेश्चन क्या कहा है, तीन लोगों की टीम का गठन करना है, तो कम से कम एक टीम में क्या होना चाहिए, पुरुष। तो देखिए सात पुरुष हैं, तो कम से कम एक पुरुष ले लें, तो तीन, तीन लोगों को चयन करना है, तो ये सात पुरुषों में एक पुरुष का चयन कर लिया, तो फिर पांच महिलाओं में से दो महिलाओं का चयन करना पड़ेगा, क्योंकि टोटल चयन तो तीन लोगों को करना है। तो एक कंडीशन ये बन सकती है, या एक कंडीशन दूसरी बन सकती है कि सात पुरुषों में हम दो पुरुषों का चयन कर लें, क्योंकि कम से कम एक, अधिकतम कितने चयन कर सकते हो, तीन के तीनों चयन कर सकते हो। जब दो यहाँ चयन कर लेंगे तो पांच महिला में से एक महिला का चयन करना पड़ेगा। अब देखो यहाँ से, अब सात पुरुष है, तीन पुरुषों का चयन कर सकते हो अधिकतम, तो महिलाओं की जरूरत नहीं रही, क्योंकि टोटल हमको तीन लोगों का ही चयन कर लेना है। तो देखेंगे यहाँ से बनाएंगे हो जाएगा फैक्ट, इसका मान सात होगा, यहाँ देखेंगे हो जाएगा फैक्टोरियल पाँच, और पाँच में से दो घटा दिया तो फैक्टोरियल तीन, और फैक्टोरियल दो, फैक्टोरियल दो लिख लेंगे।
प्लस यहाँ देखेंगे तो कितना आ जाएगा फैक्टोरियल सात, और पाँच सात में से दो घटा देंगे तो फैक्टोरियल पाँच, और गुणा कितना फैक्टोरियल दो, और यहाँ से ध्यान से देखेंगे गुणा ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा फैक्टोरियल सात, और सात में से तीन घटा देंगे तो फैक्टोरियल चार गुणा कितना फैक्टोरियल तीन। चलिए बना लेंगे। तो यहाँ से देखो एक बार हम लिख देंगे सात गुणा पाँच को लिखा जा सकता है पाँच गुणा चार गुणा फैक्टोरियल तीन, तो ये देखो फैक्टोरियल तीन लिख दिया, और यहाँ जाएगा फैक्टोरियल तीन, और फैक्टोरियल दो का मान कितना होता है दो होता है, और प्लस फैक्टोरियल सात और पाँच, यहाँ से देखेंगे तो ये हो जाएगा फैक्टोरियल सात को हम तोड़ देंगे तो आ जाएगा सात गुणा छः गुणा फैक्टोरियल पाँच। अब ध्यान से देखिएगा फैक्टोरियल पाँच और फैक्टोरियल दो का मान कितना होता है दो, तो इसको दो लिख दिए। और देखो ये फैक्टोरियल पाँच, ये पाँच रह गया तो यहाँ पाँच लिख देंगे गुणा, यहाँ देखेंगे सात का मतलब सात गुणा छः गुणा पाँच और फैक्टोरियल चार, तो फैक्टोरियल चार कर दिया। अब देखिए नीचे देखेंगे फैक्टोरियल चार गुणा कितना, तीन का मान कितना होता है छः, तो ये देखो छः लिख दिया। अब यहाँ से काट देंगे तो फैक्टोरियल तीन से फैक्टोरियल तीन आपका कट जाएगा, दो से काट दो, दो बार में कटा दो तो पाँच दूनी दस और दस गुणा सात कितना होगा सत्तर, तो ये हो जाएगा सत्तर। अब देखेंगे फैक्टोरियल पाँच से काट देंगे तो ये पाँच बार में कट जाएगा, और दो से कटा दो तीन बार में कट जाएगा तो पाँच तीन पंद्रह और पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच हो जाएगा। प्लस यहाँ देखेंगे फैक्टोरियल चार से फैक्टोरियल चार काट दो, छः से छः काट दो तो सात पना पैंतीस हो जाएगा, हो जाएगा ना। तो देखो पैंतीस और पाँच हो जाएगा चालीस, एक सौ चालीस और सत्तर कितना दो सौ दस, यानी दो सौ दस आप, चलिए दो सौ दस क्या आ जाएगा राइट आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपका दो सौ दस क्या आ गया, राइट आंसर आ गया। तो उम्मीद करते हैं कि सबको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, सबको समझ में आ गया होगा ना। तो चलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको क्या करेंगे, नोट कर लेंगे, सही है ना। कैलकुलेशन में कहीं अगर मिस्टेक हो तो आप बता दीजिएगा, बिल्कुल राइट है, बिल्कुल सही है। यहाँ देखिएगा फैक्टोरियल सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा चार से चार कट जाएगा, तीन का मान छः, सात पना पैंतीस, तो वो पैंतीस लिखा हुआ है। चलिए ध्यान से देखेंगे तो इस प्रकार आपका ये क्वेश्चन क्या होता है, सॉल्व होता है। हम उम्मीद करते हैं, ऐसी आशा करते हैं कि ये क्वेश्चन सबको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। आप लोग ध्यानपूर्वक क्वेश्चन को समझिए और हर क्वेश्चन को नोट्स में कॉपी करिए। ये UPSI में आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत ही जानदार, शानदार और मज़ेदार क्वेश्चन है। अब चलिए एक क्वेश्चन और बनाते हैं जो आपके टीजीटी के एग्जाम में आया हुआ है। चलिए ध्यान से देखेंगे क्या कहा है कि तेरह क्रिकेट टीम से जिनमें से चार गेंदबाज तेरह क्रिकेट खिला क्रिकेट खिलाड़ी से जिनमें से चार गेंदबाज हैं, ग्यारह टीम कुल कितने प्रकार से बनाई जा सकती है यदि टीम में कम से कम दो गेंदबाज अवश्य हों। देखिए आपसे क्या कहा है, तेरह क्रिकेट टीम में जिनमें चार गेंदबाज गेंदबाज हैं, यानी तेरह क्रिकेट खिलाड़ी हैं जिसमें चार क्या हैं, गेंदबाज हैं। अब देखिएगा चार आपके गेंदबाज हैं। गेंदबाज क्या होते हैं, जो बॉलिंग करते हैं और जो बल्लेबाजी नहीं करते हैं, जिनका काम बॉलिंग करना होता है। तो देखो ये गेंदबाज हैं आपके, गेंदबाज। अब तेरह में से भैया देखिएगा, तेरह में से चार गेंदबाज हैं तो बाकी क्या होंगे, नौ, नौ चार तेरह, नौ क्या होंगे, बल्लेबाज होंगे ना, क्योंकि टोटल बारह जो तेरह प्लेयर थे तो नौ क्या हो जाएंगे आपके, बल्लेबाज हो जाएंगे। यहाँ से देखेंगे नौ क्या हो जाएंगे, बल्लेबाज हो जाएंगे। अब देखिए क्या कहा है क्वेश्चन में कि ग्यारह सदस्यीय टीम इस प्रकार बनाई जानी है तो कम से कम क्या हो, दो आपके जो है गेंदबाज अवश्य होने चाहिए। तो अब देखो कम से कम दो गेंदबाज होने चाहिए, अधिकतम कितने गेंदबाज ले सकते हैं हम, चार, और ग्यारह खिलाड़ियों की टीम बनाना है। तो देखिएगा यहाँ से, तो देखिए चार गेंदबाज हैं, हम कितने गेंदबाज ले सकते हैं, एक क्या क्वेश्चन बोला, कम से कम दो गेंदबाज चाहिए, तो कम से कम दो ले लिए। अब देखिए चार में से दो गेंदबाज ले लिए, तो अब कितने हमारे ग्यारह थे, ग्यारह में से हमने कितने का चयन कर लिया, दो का, अब कितने बचे, नौ। तो अब जितने भी बल्लेबाज हैं, नौ बल्लेबाज हैं, तो नौ में से नौ क्या करना पड़ेगा, बल्लेबाजों को लेना पड़ेगा, क्योंकि टोटल ग्यारह का चयन करना है। अब ध्यान से देखिएगा, प्लस अब चार आपके, चार क्या हैं, गेंदबाज, कम से कम दो गेंदबाज लेना था, अधिकतम कितने गेंदबाज लिए हमने, तीन ले लिए। अब देखिए टोटल ग्यारह लेना है, तीन ले लिए तो कितने बचे आपके, आठ है। तो नौ, नौ आपके बल्लेबाज हैं, नौ बल्लेबाज में से आपको आठ बल्लेबाज लेना पड़ेगा, क्योंकि देखो नौ दो ग्यारह, आठ तीन ग्यारह। अब देखो अब आप चार गेंदबाज ले सकते हो, चार गेंदबाज है ना टोटल, तो चार के चारों गेंदबाज ले सकते हो, मगर टोटल ग्यारह लेना है तो कितना बचेगा, सात, सात बल्लेबाज हमको लेना पड़ेगा। तो नौ में से सात बल्लेबाजों का चयन करना पड़ेगा। बहुत ही जानदार, शानदार और मज़ेदार क्वेश्चन है। तो उम्मीद करते हैं कि इसकी कैलकुलेशन आप लोग कर लोगे, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है ना? चलिए सॉल्व कर लेते हैं, कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहाँ से देखो ये हो जाएगा फैक्टोरियल चार, चार में से दो घटा देंगे तो फैक्टोरियल दो, यहाँ हो जाएगा आपका फैक्टोरियल दो, और इसका मान कितना होता है आपका एक, एन सी एन का मान कितना होता है, एक होता है। अब देखेंगे यहाँ से ये हो जाएगा फैक्टोरियल चार, ये हो जाएगा फैक्टोरियल चार में से तीन घटाओ कितना, फैक्टोरियल एक और गुणा फैक्टोरियल तीन। अब देखो यहाँ से आ जाएगा फैक्टोरियल नाइन, नाइन में से एट घटाओगे फैक्टोरियल वन अपॉन फैक्टोरियल एट, ये हो जाएगा। प्लस यहाँ से देखेंगे तो इसका मान भी कितना होगा एक, यहाँ हो जाएगा फैक्टोरियल नाइन, नाइन में सेवन घटाओ फैक्टोरियल टू गुणा फैक्टोरियल सेवन।
अब ध्यान से देखिएगा, तो फैक्टोरियल चार का मान होता है चौबीस और दो का मान होता है दो, दो दूनी चार, तो चार का चौबीस में चार का भाग नहीं कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा प्लस। अब देखेंगे यहाँ से, यहाँ देखिएगा तो आप देखिएगा चार गुणा तीन, तो तीन से तीन कट जाएगा तो यहाँ कितना बचेगा चार, नौ गुणा आठ तो यहाँ नौ कट जाएगा तो ये आ जाएगा नौ, प्लस सात कट जाएगा तो यहाँ से एक बार इसको लिख देंगे नौ गुणा आठ गुणा फैक्टोरियल सात और नीचे हो जाएगा दो गुणा फैक्टोरियल सात, तो फैक्टोरियल सात से फैक्टोरियल सात कट जाएगा और यहाँ से दो का भाग देंगे तो आ जाएगा चार। तो देखेंगे यहाँ से ये आ जाएगा आपका छः, नचो को छत्तीस, नचो को छत्तीस, छत्तीस छत्तीस कितना होता है बहत्तर, और बहत्तर छः कितना अठहत्तर, यानी अठहत्तर आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो बताइए कि इस प्रकार के क्वेश्चन कैसे लगे। कम से कम एक वाला हमने काफ़ी सारे क्वेश्चन बता दिए, बता दिए ना देखो तो काफ़ी मज़ा आया होगा और बहुत अच्छे क्वेश्चन है। जिनको बोरिंग लग रही हो थोड़ा सा पानी वानी पी लीजिए और पानी वानी पी लीजिए, फिर उसके बाद करिएगा। चलिए पानी पी लेते हैं थोड़ा सा, हम लोग भी पानी पी लेंगे। तो इस प्रकार आपका ये टाइप क्या होता है, ख़त्म होता है और ख़त्म होता है टाइप। अब आपको क्या करना है, अगला टाइप बना लेना। बताइए कैसी लगी अभी तक की क्लास, अच्छे सवाल थे ना, अच्छे सवाल थे। अभी आपको और अच्छे अच्छे सवाल हम पढ़ाने वाले हैं। टाइम भी हो रहा है, काफ़ी लेट भी हो जाते हैं, आजकल हम डेली लेट हो रहे हैं। अ, हमारे स्टूडेंट परेशान है कि आपका टाइमिंग क्या है आने का, तो हमारा कोई टाइमिंग ही नहीं है, हमारा सब गड़बड़ हो जाता है। तो आप लोग समझिएगा, हमारा उद्देश्य है पढ़ाना और आपका उद्देश्य है पढ़ना, जिसमें टाइमिंग कोई इश्यू नहीं है। हम आपको पढ़ाएंगे ज़रूर, थोड़ा सा लेट हो जाते हैं, हम क्या बताएं, ऐसी प्रॉब्लम है तो कुछ खास प्रॉब्लम ही नहीं है, फिर भी हम लेट हो जाते हैं। आप समझिएगा कि हम कोशिश करेंगे कि अब जो है कम से कम लेट हों और आपको ज़्यादा से ज़्यादा को पढ़ा तो रहे हैं मगर लेट हो जाते हैं, वो अलग मैटर है। अब देखिए पानी पी लीजिए आप लोग भी, आज बड़े गिलास में आया है, अब सही रहेगा। अब देखिएगा अगला टाइप बना लेंगे और इस टाइप के क्वेश्चन अच्छे से समझिएगा। अभी आपके क्वेश्चन, यही क्वेश्चन आपको प्रायिकता में मिलेंगे। एक टोकरी में तीन नीली, दो हरी और पांच लाल रंग की गेंदें हैं। इस, अ, बॉक्स से तीन गेंद, अ, कुल कितने पे विभिन्न प्रकार से निकाली जा सकती है, जिसमें से कम से कम एक लाल गेंद अवश्य हो। तो वही आपका क्वेश्चन बन गया। ध्यान समझिएगा कितनी गेंदें हैं आपकी, तो देखेंगे सब लोग समझेंगे। तीन नीली, चलिए इस प्रकार क्वेश्चन को समझिएगा। कितनी गेंदें हैं आपकी, तीन नीली रंग की गेंदें हैं। तो ये देखो नीली गेंदें कितनी हैं, तीन नीली हैं, दो हरी हैं तीन नीली हैं और दो क्या हैं, हरी हैं, तथा पांच क्या है, लाल है। देखो पांच आपकी लाल है। अब आपको क्या क्या कहा है, इस बॉक्स में से हमको तीन गेंदें निकालना है, कम से कम एक क्या होना चाहिए, लाल होना चाहिए। तो देखो कम से कम एक लाल होना चाहिए। अब अधिकतम तीन को तीनों लाल निकाल सकते हैं। तो वही टाइप है कि पांच लाल में से हमको क्या करना है, एक लाल का चयन कर लेना है। अब देखो दो गेंदें कहाँ से निकालोगे, हरी से निकालोगे कि नीले से निकालोगे, तो आप इन दोनों से निकाल सकते हैं। इसका मतलब तीन नीली दो हरी, यानी कितनी गेंदें हैं, पाँच। पांच गेंदों में से अब दो गेंद का चयन आपको करना ही करना पड़ेगा, क्योंकि तीन और दो पाँच। अब ऐसा नहीं कि हरी से निकालो नीली से निकाल दो, इन उन दोनों के योग से निकालोगे। तो एक तरीका आपका ये बन गया। प्लस अधिकतम मिनिमम एक गेंद लाल निकालना, अधिकतम दो निकाल लो। तो देखो दो लाल निकाला हमने, पांच में से दो लाल का चयन कर लिया। अब देखो तीन गेंदें निकालना था, एक गेंद कहाँ से निकालेंगे, इन तीन और दो पाँच में से, नीली और हरी में से, यानी पाँच में से एक का चयन कर लेंगे। अब देखो तीन गेंदें निकालना है तो मान लो तीनों लाल हो सकती हैं, तो आप देखिएगा कि पांच लाल में से हम तीन लाल गेंदों का चयन कर सकते हैं, कर सकते हैं ना। तो इस प्रकार से देखो ये क्वेश्चन आपका बन जाएगा। अब देखिएगा इसको भी सॉल्व कर लेंगे और आंसर आ जाएगा। तो यहाँ से देखेंगे पाँच, इसको सॉल्व करेंगे तो फैक्टोरियल पाँच, और पाँच में से दो घटा देंगे तो फैक्टोरियल तीन और गुणा दो फैक्टोरियल दो। अब यहाँ से देखेंगे तो हो जाएगा फैक्टोरियल पाँच और पाँच में से दो घटा देंगे तो फैक्टोरियल तीन और गुणा फैक्टोरियल दो, और इसका मान कितना आएगा, पाँच आ जाएगा। और प्लस यहाँ से आ जाएगा फैक्टोरियल पाँच और पाँच में से तीन घटा देंगे तो फैक्टोरियल दो और गुणा कितना, फैक्टोरियल तीन। चलिए समझेंगे। अब देखो यहाँ से लिख लेंगे पाँच, पाँच को लिखा जा सकता है पाँच गुणा चार गुणा फैक्टोरियल तीन, और ये हो जाएगा आपका फैक्टोरियल तीन और गुणा दो का मान कितना होगा, दो होगा। प्लस यहाँ से देखेंगे फैक्टोरियल पाँच का मतलब पाँच गुणा चार गुणा फैक्टोरियल तीन, तो ध्यान से देखिएगा फैक्टोरियल तीन और दो का मान कितना होता है, दो गुणा कितना, पाँच। तो यहाँ से देखेंगे तो फैक्टोरियल पाँच का मतलब होगा पाँच गुणा चार गुणा फैक्टोरियल तीन, और नीचे आ जाएगा फैक्टोरियल तीन, फैक्टोरियल दो का मान दो गुणा फैक्टोरियल तीन। तो अब देखेंगे फैक्टोरियल तीन से फैक्टोरियल तीन आपका कट जाएगा, फैक्टोरियल तीन से फैक्टोरियल तीन आपका कट जाएगा, फैक्टोरियल तीन से फैक्टोरियल तीन आपका कट जाएगा। अब देखो यहाँ से काट दो, दो से दो बार में कट जाएगा, तो पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस दूनी पचास, तो ये आ जाएगा पचास। प्लस यहाँ देखो काट देंगे तो दो बार में कट जाएगा, तो पचम पच्चीस दूनी पचास, प्लस यहाँ दो बार में काट देंगे तो ये हो जाएगा पाँच दूनी दस, तो यानी इस प्रकार से आपका क्वेश्चन का राइट आंसर कितना आ जाएगा, एक सौ दस। तो एक सौ दस आपका राइट आंसर आ जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो समझ में आ गया है तो आप इसको अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए। चलिए हम उम्मीद करते हैं, ऐसी आशा करते हैं कि सबको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। जितने भी लोग देख रहे हैं, ये देखो इतना अच्छा पढ़ा रहे हैं, आप लोग एक एक सब्सक्राइबर जरूर करवाएं। आप लोग अपना फर्ज नहीं अदा करते, हम तो कहते देखो हम तो पढ़ा ही रहे हैं, आप लोग एक एक सब्सक्राइबर क्यों नहीं बढ़वाते। चलिए आज हमारी बात को आप लोग मानेंगे, मानेंगे ना? ए, कमेंट वमेंट नहीं करिए, आप लोग जो है बताइए कि हमारी बात को मानेंगे नहीं मानेंगे। देखो ये आपको हम पढ़ा रहे हैं, प्रैक्टिस सेट भी दे रहे हैं, तो आप लोग एक काम करिए, अपने गांव में जितने भी लोग कंपटीशन की, जितने भी लोग देख रहे हैं, लाइव देख रहे हैं, बाद में भी वीडियो देख रहे हैं, तो क्या करेंगे, अपने गांव में जो भी लड़का कंपटीशन की तैयारी करता हो या लड़कियाँ, बहुत सी लड़कियाँ कमेंट करती हैं सर आप लड़कियों की चर्चा नहीं करते, तो हमारे लड़कियों की भी चर्चा कर रहे हैं। तो लड़का हो या लड़की, जितने भी गांव में कंपटीशन की तैयारी करते हैं सबको इस चैनल के बारे में बताइए और सबको उसको पीडीएफ सेंड कर दीजिए। सबके मोबाइल में इसका जो है हमारे जो हमने पढ़ाया हुआ है इसका जो है लिंक सेंड कर दीजिए उसको, ठीक है। और उससे बोलिए सब्सक्राइब कर ले, अपने मित्रों से कराइए, कम से कम एक एक तो कराना ही है, जितने लोग देख रहे हैं तो कम से कम एक सब्सक्राइब तो बनता है, बनता है ना। चलिए वेल डन, सब लोग करेंगे, हम ऐसी आपसे उम्मीद रखेंगे। चलिए देखते हैं कितने लोग करते हैं। बहुत से कुछ लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं, कुछ लोग देखते हैं सब्सक्राइब नहीं करते। चलिए कोई दिक्कत नहीं, इन लोगों के लिए धन्यवाद। कल चलिए ध्यान से देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, समझने की कोशिश करिएगा। एक बॉक्स में दो सफ़ेद, तीन काली और चार लाल गेंदें हैं। इस बॉक्स से तीन गेंदें कुल कितने प्रकार से निकाली जा सकती है जिससे कम से कम एक काली गेंद अवश्य हो। अब देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, दो सफ़ेद रंग की गेंदें हैं, तो यहाँ से देखो आपको समझना है कि सफ़ेद रंग की गेंदें कितनी हैं, दो सफ़ेद रंग की गेंदें हैं, तीन काली गेंदें हैं, यानी काली गेंदें हैं आपकी तीन और चार लाल रंग की गेंदें। देखो चार कितनी हैं, लाल रंग की गेंदें हैं। अब देखो क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है, कम से कम एक काली गेंद हो और कितनी काली गेंदें निकालना है, तीन, कुल तीन गेंदें निकालना है। तो देखो यहाँ से तीन काली में से एक काली आप निकाल लेंगे। तो अब देखो टोटल कितनी तीन गेंदें निकालना है, तो अब दो गेंदें कहाँ से निकालोगे, लाल और सफ़ेद में से, तो छः में से दो का चयन आप करेंगे। टोटल तीन का चयन करना है ना, प्लस अब देखो तीन काली थी तो अब दो काली निकाल सकते हैं। तो अब देखो कितनी बचेंगी, चार और दो, छः में से एक काली, छः में से एक गेंद आपको निकालना पड़ेगा। अब देखो तीन की तीनों आप काली निकाल सकते हो, तो थ्री सी थ्री आ जाएगा। अब चलिए यहाँ से देखो आपको क्वेश्चन को समझ लेना है, तो यहाँ आ जाए कितना फैक्ट, इसका मान होगा तीन और यहाँ हो जाएगा फैक्टोरियल छः।
छः में से आप दो घटाओगे फैक्टोरियल चार गुणा फैक्टोरियल दो का मान होगा दो लिख लेंगे। चलिए यहाँ देखोगे तो कितना आ जाएगा फैक्टोरियल तीन गुणा फैक्टोरियल तीन में से एक घट दो घटाओगे एक और गुणा फैक्टोरियल दो। अब देखेंगे यहाँ से हो जाएगा छः और यहाँ हो जाएगा एक। तो यहाँ से देखेंगे कि आप बना लोगे तीन गुणा छः गुणा पाँच, चार से चार कट जाएगा और नीचे आ जाएगा दो, प्लस यहाँ से आ जाएगा तीन गुणा दो से दो कट जाएगा तो गुणा कितना छः प्लस कितना एक। तो यहाँ से दो से काट दो तो ये कट जाएगा तीन बार में, पाँच तिया पंद्रह तिया पैंतालीस और प्लस छः तिया अठारह और प्लस कितना एक। इस प्रकार जोड़ दीजिए तो आ जाएगा आठ और एक नौ चार नौ पाँच नौ पाँच चार चौदह हासिल लगा एक तो पाँच और एक छः, तो कितना आ जाएगा चौंसठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए इस प्रकार से आपका ये टाइप खत्म होता है और हमने काफ़ी सारे टाइप आपको पढ़ाए हुए हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये टाइप बहुत बेहतरीन तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो आप इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए और अपने मित्रों को ज़्यादा से ज़्यादा इस क्वेश्चन टाइपों के बारे में बता दीजिए। चलिए ध्यान से देखते हैं आज का लास्ट टाइप है। लास्ट टाइप बहुत ही अच्छा है, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है, थोड़ा सा ऊपर कर लीजिए, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है। तो देखेंगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, समझने की कोशिश करिएगा। तीन प्रशिक्षु, प्रशिक्षु यानी वो होते हैं जो अभी सीख रहे हैं, चार प्रोफेसर तथा छह खोज अन्वेषणों में से पांच सदस्यों की एक कमेटी गठित की जानी है। इसे कितने अलग-अलग तरीकों से बनाया जा सकता है यदि कमेटी में चार प्रोफेसर तथा एक खोज अन्वेषण हो या तीन प्रशिक्षु या दो प्रोफेसर हो। क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है, आपको समझाने की कोशिश करते हैं, आपको समझने की कोशिश करना है। अब देखिए एक बार ये बैंक आईबीपीएस BankPO में आया हुआ क्वेश्चन है, समझेंगे। देखो क्या कहा है क्वेश्चन में, तीन आपके प्रशिक्षणकर्ता हैं जो ट्रेनी हैं, जो प्रशिक्षण कर रहे हैं। तो देखोगे एक बार यहाँ से देखो लिखते हैं तीन प्रशिक्षु हैं। अब देखिए अगला चार क्या है, प्रोफेसर हैं। तो यहाँ से देखेंगे प्रोफेसर कितने हैं, चार प्रोफेसर हैं। तो यहाँ से देखेंगे प्रोफेसर आपके कितने हैं, चार प्रोफेसर हैं। छह क्या है आपके, खोज करने वाले हैं, जो खोज अन्वेषण है, खोज करने वाले हैं। पांच सदस्यों की एक टीम बनाना है। कितने की टीम बनाना है, पांच सदस्यों की एक टीम बनाना है। तो इसमें अलग-अलग तरीकों से बनाया सकता है। कमेटी में चार प्रोफेसर एक अन्वेषण हो। देखिए पांच लोगों की टीम बनाना है तो चार प्रोफेसर होना चाहिए। तो देखो यहाँ से हो जाएगा चार प्रोफेसर, तो प्रोफेसर में से ही प्रोफेसर का चयन करेंगे तो ये देखो एक बन गया। एक आपका खोज अन्वेषण होना चाहिए, तो देखो जो खोज करता है छः में से एक के क्या हो जाएगा, खोज करता हो जाएगा। तो ये देखो छः सी वन ये हो जाएगा।
अब देखिए आपसे क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है, या, तो या का मतलब क्या होता है, जोड़। हमने क्या बताया था, या, तो या का मतलब क्या होता है, जोड़। तो अब देखो और क्या बोला है, तीन प्रशिक्षु तथा दो प्रोफेसर हों, तो प्रशिक्षु कितने हैं, तीन, तो तीन के तीन प्रशिक्षु आपको ले लेना है। प्रोफेसर कितने हो, और कह रहा है दो प्रोफेसर हो, तो कितने प्रोफेसर हैं आपके, चार, और चार में से कितने प्रोफेसर का चयन करेगा, दो का, क्योंकि टोटल कितने लोगों की टीम बनाना है, पांच लोगों की। तो इस प्रकार आप देखेंगे तो इसका मान हो जाएगा एक और इसका मान हो जाएगा छः, प्लस इसका मान हो जाएगा एक, और इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ जाएगा फैक्टोरियल चार और दो में से दो घटा देंगे तो फैक्टोरियल दो और गुणा फैक्टोरियल दो, तो देखो यहाँ से बन जाएगा। चलिए यहाँ देखेंगे तो यहाँ जाएगा छः प्लस यहाँ देखेंगे कितना आएगा, फैक्टोरियल चार का मान चौबीस, दो दूनी चार, चार छः चौबीस तो छः, और छः और छः कितना, बारह। तो हम आपको फिर से बता दें कि या का मतलब होता है जोड़ और और का मतलब क्या होता है, गुणा। तो इस प्रकार से देखिए आपका ये क्वेश्चन सॉल्व होता है। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए समझ में आ गया है ना, तो देखिए अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन बना लेते हैं। तो इस क्वेश्चन को सब लोगों को नोट कर लेना है। अगला क्वेश्चन जो है उसमें देखिए आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो एक बार हम एक क्वेश्चन लिख लेंगे तो देखिएगा काफ़ी सारे क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। तो हम उम्मीद करेंगे कि आपको वो क्वेश्चन अच्छे तरीके से बना लेना है। क्या कहा है क्वेश्चन, चार विद्यार्थियों, तीन शिक्षकों और दो स्पोर्ट्स कोच में से पांच सदस्यों की एक समिति बनानी है, कितनी तरह से समिति बनाई जा सकती है। चलिए देखो पहले आपको एग्जाम्पल में दिया गया है, तो देखो क्या कह रहा है, चार विद्यार्थी, समझना है चार विद्यार्थियों यानी टोटल स्टूडेंट कितने दिए गए हैं, चार आपको विद्यार्थी दिए गए हैं, चार विद्यार्थी हैं, तीन आपके क्या दिए गए हैं, शिक्षक दिए गए हैं। तो यहाँ से देखो शिक्षक आपको कितने दिए गए हैं, तीन आपको शिक्षक दिए गए हैं। अब देखिए यहाँ से और आपको क्या दिया गया है, दो स्पोर्ट्स कोच दिए गए हैं, यानी जो आपको क्या करते हैं, स्पोर्ट्स यानी खिलाते हैं, स्पोर्ट टीचर्स दिए गए हैं, ये देखो कोच आपको दिए गए हैं। अब आपसे देखो ये क्वेश्चन में आपको दिया गया है। अब आपसे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए पांच सदस्यों की टीम बनाना है टोटल। तो पहला क्या कहा है, समिति में दो विद्यार्थी हों, यानी देखो टोटल दो विद्यार्थी हों तो चार विद्यार्थी में से दो विद्यार्थी होना चाहिए, या या नहीं सॉरी और, क्योंकि अभी क्या होगा टोटल पांच लोगों का चयन करना है, दो शिक्षक होना चाहिए। तो ध्यान से देखो तीन शिक्षक हैं तो दो शिक्षक होना चाहिए, तो कितने हो गए दो और दो चार। अब कितना बचेगा, और कहा है एक स्पोर्ट्स होना चाहिए, तो दो स्पोर्ट्स कोटा में से एक स्पोर्ट्स टीचर होना चाहिए। तो ये देखो दो दो चार और एक कितने हो गए, पांच लोगों का चयन आपका हो गया। तो यहाँ से देखो इस क्वेश्चन को बना लेंगे तो फैक्टोरियल चार का मान कितना होगा, फैक्टोरियल चार लिख लेंगे और नीचे लिख लेंगे दो गुणा दो, तो यहाँ से देखो फैक्टोरियल दो गुणा कितना, फैक्टोरियल दो। अब देखेंगे यहाँ से हो जाएगा फैक्टोरियल तीन, यहाँ से आ जाएगा फैक्टोरियल एक गुणा फैक्टोरियल दो, और यहाँ से हो जाएगा कितना, इसका मान होगा कितना, दो एक दो का मान होगा दो। अब देखो चार चौबीस, चार का भाग देंगे कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। यहाँ से देखो आ जाएगा तीन गुणा दो, तो छः तिया अठारह और अठारह दूनी कितना, छत्तीस। तो इस प्रकार से आपका क्वेश्चन का राइट आंसर कितना आ जाएगा, छत्तीस आपका राइट आंसर आ जाएगा। अब चलिए, अब देखो यहाँ से अगला क्वेश्चन बनाते हैं। तो इसी टाइप में आपसे क्या कहा है, और भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो हम देखिए क्वेश्चन इसमें क्या पूछा हुआ है, देखेंगे दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है। किन्हीं पांच लोगों का चयन करना है। अब देखो टोटल कितने लोगों का चयन करना है, पांच लोगों का। तो देखो कितने लोग हैं आपके पास में, चार, तीन, सात और दो, नौ। और नौ लोगों में से पांच लोगों का चयन करना है। कितने लोगों का, पांच लोगों का। तो कितने प्रकार से कर सकते हैं, नाइन सी फाइव। तो इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ जाएगा फैक्टोरियल नाइन अपॉन यहाँ कितना आएगा, नाइन में से आप फाइव अगर माइनस करोगे तो कितना, फोर इंटू फैक्टोरियल फाइव, तो ये हो जाएगा फैक्टोरियल फाइव। अब ध्यान से देखेंगे तो फैक्टोरियल नौ को लिख लोगे नौ गुणा आठ गुणा सात गुणा छः और गुणा फैक्टोरियल पाँच। अब देखो नीचे लिखेंगे तो फैक्टोरियल चार का मान चौबीस होता है और फैक्टोरियल पाँच का मान पाँच होता है। तो ये देखो पाँच से पाँच कट जाएगा, यहाँ से काट देंगे छः से तो छः चौको चौबीस चार बार में कट जाएगा, चार से काट देंगे दो बार में कट जाएगा, सात दूनी चौदह और चौदह नम्मा होता है एक सौ छब्बीस। यानी इस प्रकार से आपके क्वेश्चन का आंसर कितना आ जाएगा, एक सौ छब्बीस आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको इस प्रकार का क्वेश्चन बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। अब आज के लिए इतना पर्याप्त रहने देते हैं। अब क्या पढ़ेंगे, इस प्रकार ये चैप्टर क्या होता है आपका खत्म होता है। आप लोग इसका नोट्स बना लीजिएगा और इसका पीडीएफ हम आपको व्हाट्सएप पर और व्हाट्सएप पर दे देंगे या टेलीग्राम लिंक पे जुड़ जाइएगा। तो आप लोग वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा। अब हम मिलते हैं आपको अगली क्लास में अर्थमेटिक के साथ, ठीक है। Thank you, जय हिंद, जय भारत।